नमस्कार मैं स्वाथी और आप देखें MPCJ 24 News Express बड़ते हैं आज की नई और ताजा खबरों की हो गरीबों के रासन पर डाका, नवागत SDM का छापा, व्यापारी की वाहन से बरामद हुआ त्रानबिक विंटल सास की चावल वाहन को पुलिस अभी रक्षा में रखकर आवेश्यक वस्तू अधिनियम के तहट की जा रही कारवाही विगत कई वर्सों से लांजी छेतर में सोसाइटी का रासन जैसे चावल और गेहूं की निजी व्यापारियों के द्वारा काला बाजारी किये जाने की खबरे लगातार समाचारों में प्रकासित होती रही है बावजूद इसके अब तक कोई बड़ी कारवाही नहीं किये जाने से लोगों में निरासा व्याप्त थी वही इस मामले पर लांजी के नवागत SDM कौरव द्वारा तगडी कारवाही कर लगभग 93 क्विंटल सास की चावल को वहन सहीद बरामत कर लांजी पुलिस की अभी रक्षा में रखा गया है और आवेशक वस्तू अधिनियम के तहट कारवाही के जाने की बात कही गई है ऐसे पकड़ी गई व्यापारी की चूरी लांजी HDM प्रदीप कौरों के अनुसार वेचेत्र के भ्रमण पर थे तभी उन्हें एक वाहन संदेहस्पद इस्थिती में दिखाई दिया जिसके बाद उन्होंने उक्तवाहन को फुट इंस्पेक्टर के साथ जाच मिलिया और नागरिक आपूर्ती निगम के द्वारा भी उक्तवाहन में भरे हुए चावल की जाच कराई गई तो पाया गया कि उसमें सरकारी स्रासन में पाया जाने वाला 45 चावल था जिसके बाद मौके पर पंचुनामा कारेवाही कर आवेशक वस्तु अधिनियम के तहट कारेवाही प्रारंब है और उक्त व्यापारी के वाहन 407 को पुलिस थान लांची में अभी रक्षा में रखा गया है व्यापारियों के लिए खत्रे की घंटी सुत्रों से मिली जौनकारी के अनुसार अनेक फुटकर व्यापारियों के द्वारा हितिग्राहियों से सोसाइटी का उक्त चावल खरीद कर बड़े व्यापारियों को उचे दामों में बेचा जाता है और फिर यही चावल दूसरे राज्यों में भेच कर विक्री की जाती है जिसे कई गुना दामों में बेच कर व्यापारी मोटा मुनाफा कमाते हैं ऐसे मैं इस कारेवाही के बाद अब सोसाइटी के चावल में मिला फोरिफ़ाीट व्यापारीओ के लिए खतरे की घंटी बन गया है पहले सोसाइटी के रासन में फोटिफाइट चावल नहीं मिला होता था जसके चलते पहचान करना काफी मुस्किल भरा होता था लेकिन अब fortified चावल मिले होने से अधिकारियों को जाच करने में काफी आसानी हो गई है जो कि व्यापारियों के लिए खत्रे की घंटी साबित हो गई है MBC 24 News Express लांजे से पवन कश्यप की रिपोर्ट अधिक लदी होने पर और दपर टाडी को रोका गया दो चावल परिक्षान कराईयों कॉष्धा कि प रिक्षान करें परिक्षान में पत्हम द्रश्ट है आकज I tell perspective मैं चावल है उसको जब देखा गया तो उसमें कुछ अंस उसके निकले पर अब इस बात की सत्यता के लिए नागरे कापूरती निगम के बेख्टी को बुलाया गया उनसे उसका परिषण कराया गया परिषण में भी उनके दोरा तीन-चार बोलियों को अलाग अलाग इस तरहों पर पुल जो चार सो साथ का माल था उसको जब्त किया जब्त करने के बाद अठाना परिषर में उसको खुड़ाया गया और उसके बाद अब आवशक बचते दिनियम के पहते से कारवाही तो जैसे कि और कुछ वैपारी है जो सुसाइटी का चावल लेते हैं सर खरीली करते हैं तो उ मिलते हैं अगली बार मैयोर ताजा खप्रों के साथ बने रही हमारे साथ में तब तक के लिए नमस्कार